दिल्ली पुलिस की गिरफ्त में जो तीन लोग आप देख रहे हैं टैक्सी में बिठाकर सवारियों को लूट लिया करते थे बीती बारा और तेरा जुलाई की रात को इन तीनों ने कैनेडे से आए हुए पाइलेट को भी लूट लिया था जो एरपोर्ट पे खड़ाओकर अपनी टैक्सी का इंतियार कर रहा था उसे अपनी टैक्सी में बिठाकर इन्होंने उसके साथ लूट की वारदात को उन्जम दिया पाइलेट ऐज से पैसेंजर फॉलकटा से ज़ली आ रहा था तो रात को साधे बारा बजे जब फ्वाइट लैंड करी तो इसको कंपनी की एक टैक्सी कंपनी की कैग ने लेने आना था तो बहार निकल कर इसने उस ड्राइवर से बात करी तो ड्राइवर ने उसको थोड़ा मिस्मैच होई और ये चलते चलते जो एक नया मेट्रो स्टेशन बना है दमस्टिक एरपोर्ट पर उसके गेट नमबर दो के बाहर पूंचा इसको अपनी टेक्सी नहीं मिल रही थी फोन पर बात करा था तभी एक लड़के ने इसे अप्रोच किया और कहा कि आपने अपनी जो कैप के आनी है उसके पास चोड़ देगी जैसे ये टेक्सी में बैठा आगे दो लड़के बैठे हुए थे जोनाने मुह नीचे किया हुआ था उसमें से एक लड़का उतर के पीछे आ गया और इसको उसने जबरदस्ती उसका मुह नीचे कर लिया और गाड़ी टेक्सी जब चल वही थी तो इसने कोशिश की कि दर्वाजा खोल के शोर मचाओं तो इसने बैठी जो घड़की घुमाने का हैंडल होता है वो हैंडल भी वहां मिस्सिंग था फिर उन्हों ने इसको धंका कर इसके कहा कि अपने पास जो भी है वो समान इसको दे दे इसके पास दो एटियम कार्ड से एक कैनेडियन कार्ड था और एक वीजा कार्ड था और कुछ कैश था बारा हजार इससे बारा हजार कैश ले दी और दोनों एटियम कार्ड का उन्होंने इससे पिन कोड मांगा पिन कोड लेने के बाद ये एक एटियम मशीन पर गए उससे तक्रीवन 20,000 रुपे निकाले जो 302 डॉलर्स पंते हैं तो तक्रीवन 1,32,000 पे इन्हों ने इससे लूट लिये और इसको उतारके छोड़ दिया हमारे पास जो ये कैनेडियन पाइलेट सा आगले दिन सुबह आया तो हमने केस दर्च करके इन्वेस्टिकेशन शुरू की अतुल सर्मा की रिपोर्ट समाचरवारता दिल्ली